भटक रहे हैं। दरअसल मनहंडा खुर्द स्थित जे JCM इंटरनेशनल स्कूल में 26 नवंबर को ग्यारहवीं की छात्रा को स्कूल के चैयरमेन राजवीर और स्कूल की प्रिंसिपल रचना शर्मा ने ऑफिस में बुलाया और किसी लड़के को चॉकलेट देने की बात पूछी। जब छात्रा ने मना किया तो उसे कमरे में बंद कर दिया गया और उसके साथ मारपीट की गई। तो Faridabad से मानवता को शर्मसार करने वाली ये जो तस्वीर सामने आई है वो अपने आप में बड़ा सवाल खड़ा कर रही है। सवाल सरकार से, उस प्रशासन से कि आखिर इंसाफ यहाँ छात्रा को कब मिलेगा। दरअसल Faridabad का ये पूरा मामला है जहां ग्यारहवीं की छात्रा के परिजन लगातार इंसाफ की आस में दर दर भटक रहे हैं। पुलिस प्रशासन से कई बार गुहार लगाई जा चुकी है। छात्रा के साथ मारपीट हुई और इस मारपीट के विरोध में लगातार जहां परिजन आवाज उठा रहे हैं, वहीं लगातार पुलिस प्रशासन से इंसाफ की मांग भी की जा रही है, लेकिन इंसाफ नहीं मिल पा रहा। दूसरी मंजिल से छात्रा गिरी और इस पूरे मामले में कहीं ना कहीं स्कूल प्रबंधन भी सवालों के घेरे में है। इंसाफ की आस में यह छात्रा नजर आ रही है। छात्रा के साथ साथ उसके परिजन भी यहाँ इंसाफ के लिए लगातार भटक रहे हैं। स्कूल के चैयरमेन और प्रिंसिपल पर आरोप लगे हैं, यहाँ आरोप लगाए गए हैं छात्रा के परिजन की तरफ से। और अब इस पूरे मामले में कहीं ना कहीं पुलिस प्रशासन की भूमिका भी सवालों के घेरे में नजर आ रही है, क्योंकि JCM इंटरनेशनल स्कूल पर कार्रवाई नहीं हो पा रही है। लगातार छात्रा और उसके परिजन, उसके पेरेंट्स पुलिस प्रशासन से न्याय की गुहार लगा रहे हैं, लेकिन बावजूद उसके अभी तक इस पूरे मामले में छात्रा को इंसाफ नहीं मिल पाया है।
उस दिन लंच में राजू सर ने मुझे ऑफिस में बुलाया था। फिर उन्होंने गेट लगा लिया। उन्होंने मुझसे रचना मैम ने पूछा कि तूने किसी को चॉकलेट दी है? हमने मना कर दिया। हमारे मना करने के बावजूद उन्होंने हमारे ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर किया। फिर हमारे मना करने पे उन्होंने मुझे दूसरे ऑफिस में बंद कर दिया। बहुत टाइम दो पीरियड निकल गए, फिर भी उन्होंने हमें ऑफिस में बंद रखा। फिर रचना मैम और राजू सर आए, उन्होंने हमें ऑफिस में ले दूसरे ऑफिस में लेके गए। फिर रचना राजू सर ने बोला कि मैम काटो इसे। पहले राजू सर ने मारा, फिर रचना मैम ने मारा।
तो सुना आपने पीड़ित छात्रा का बयान, किस तरह से सिर्फ और सिर्फ चॉकलेट नहीं देने की बात जब पूछी गई और छात्रा ने इनकार कर दिया तो उसके ऊपर वार किया गया। ये वार इसलिए भी क्योंकि ये मारपीट नहीं है, मारपीट की एक हद होती है और ये हद से ज्यादा मारपीट ये कहीं ना कहीं स्कूल प्रशासन को सवालों के घेरे में खड़ा कर रही है। आखिर क्या वजह रही स्कूल प्रशासन की कि चॉकलेट देने की बात से इनकार करने पर स्कूल प्रशासन ने, उसके टीचर्स ने इस छात्रा पर हमला किया, इस छात्रा के साथ इतनी गंभीर मारपीट की कि लगातार अब वो घायल है और इलाज उसका जहां जारी है, वहीं अब छात्रा और उसके परिजन दर दर भटक रहे हैं, न्याय की गुहार लगाई जा रही है, लेकिन बावजूद इसके स्कूल प्रशासन पर कोई कार्रवाई नहीं हो रही है। पुलिस प्रशासन चुप्पी साधे बैठा हुआ है। आरोपियों पर कार्रवाई कब होगी, ये बड़ा सवाल बना हुआ है। तो दूसरी मंजिल से छात्रा नीचे गिरी कैसे, क्योंकि लगातार संदिग्ध भूमिका स्कूल प्रशासन की नजर आ रही है। इस पर क्या कुछ Har Khabar Haryana के दर्शकों की राय, आप हमारे साथ इस नंबर के माध्यम से जुड़ सकते हैं। आपकी टीवी स्क्रीन पर जो नंबर फ्लैश हो रहे हैं उनके माध्यम से आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं, हमें कॉल कर सकते हैं, अपनी राय जनता तक पहुंचा सकते हैं, देश तक पहुंचा सकते हैं, क्योंकि आपकी राय भी उतनी ही अहमियत रखती है Har Khabar Haryana के लिए जितनी जनता की, प्रशासन की। Har Khabar Haryana के तमाम दर्शक हमारे साथ जुड़ सकते हैं, अपनी राय देश तक पहुंचा सकते हैं। गंभीर मामला कहीं ना कहीं पुलिस प्रशासन के सवालिया निशान पुलिस प्रशासन पर खड़े हो रहे हैं, क्योंकि स्कूल के चैयरमेन और प्रिंसिपल पर यह बेहद गंभीर आरोप छात्रा और उसके पेरेंट्स की तरफ से लगाए जा रहे हैं। दरअसल स्कूल के प्रिंसिपल और चैयरमेन ने इस छात्रा को अपने केबिन में बुलाया, इससे पूछा क्या तुम्हें किसी ने चॉकलेट दी थी, और जब चॉकलेट देने की बात से इनकार किया है छात्रा ने तो उसको कमरे में बंद करके बेरहमी से पिटाई की गई है। आखिर क्या वजह रही इस पिटाई की, इस पर अभी तक कोई संज्ञान नहीं लिया गया है। पुलिस प्रशासन पर लगातार कार्रवाई के लिए बात कही जा रही है, पुलिस प्रशासन से न्याय की गुहार लगाई जा रही है। दर दर भटक रहे हैं छात्रा और उसके पेरेंट्स, लेकिन बावजूद इसके स्कूल प्रबंधन पर सवाल उठाने वाला यहां कोई नहीं है। पुलिस प्रशासन चुप्पी साधे हुए पूरे मामले में पुलिस के अधिकारी मौन नजर आ रहे हैं। तो हमारे साथ एक दर्शक नीरज फ्रॉम जगाधरी, हमारे साथ नीरज जुड़ गए हैं जगाधरी से। नीरज, बहुत बहुत स्वागत है आपका Har Khabar Haryana पर। क्या है आपकी राय, स्कूल प्रशासन कहीं ना कहीं सवालों के घेरे में है, पुलिस प्रशासन चुप्पी साधे हुए है।
सबसे पहले तो मैं सब सबसे पहले तो मैं मैडम आपको और आपके Har Khabar चैनल को नमस्कार करता हूँ।
नमस्कार सर।
मेरा सवाल, मैं आपके चैनल के माध्यम से मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री आपके चैनल के माध्यम से एक दोनों के पास एक अपनी बात पहुंचाना चाहता हूँ मैडम, क्योंकि मैं गरीब परिवार से हूँ।
जी। जी।
मैं एक प्राइवेट इंस्टीट्यूट में पीएन का काम करता हूँ।
मेरा वेतन दस हजार से भी कम है, लेकिन जो वहाँ पर अफसर है उनका वेतन लाख लाख रुपए है, हमारा वेतन बीस हजार रुपये क्यों नहीं होता?
जी।
क्यों नहीं सरकार इस तरफ ध्यान दे रही? पहला मेरा सवाल ये है। दूसरा सवाल मेरा यह है कि प्रशासन की जो आप आपने राय मांगी है, इसमें सरकार को सख्त नियम बनाने होंगे मैडम।
जी।
अगर पुलिस अधिकारी को सब बात का पता होता है कि मतलब अभी कहाँ क्या हो रहा है क्या नहीं, उसके बाद भी मैं आंखें मीच के रहते हैं, क्यों रहते हैं? इस पे हमारे अनिल विज जी ने बहुत सख्त कानून बनाने होंगे, इनको नौकरी से
नीरज नीरज जी यहाँ पर नीरज जी यहाँ पर नियम कायदे कानून बनाने की बात नहीं है, यहाँ पर मारपीट की बात हो रही है और पुलिस प्रशासन की कार्यशैली सवालों के घेरे में है। नियम कायदे कानून सब बनाए गए हैं, सरकार ने तमाम नियम बनाए हैं, कायदे कानून बनाए हैं, लेकिन बावजूद इसके इसका पालन नहीं हो पा रहा है।
मैं मैडम वही तो इसका पालन क्यों नहीं हो रहा? किस कारण सरकार जब
आपकी क्या राय है? क्या पुलिस क्या पुलिस प्रशासन नहीं सुनता है? क्या लोगों की आवाज पुलिस प्रशासन तक नहीं पहुंच पाती और अगर पहुंचती है तो क्या पुलिस प्रशासन सवालों के घेरे में कैसे पहुंच रहा है? इस पर जनता की क्या राय है, आपकी क्या राय है? पुलिस प्रशासन की भूमिका संदिग्ध क्यों?
मेरी राय है कि प्रशासन सिर्फ अमीरों अमीरों की बात मानते हैं, गरीबों की बात पुलिस प्रशासन तक नहीं जाती मैडम।
जी
हाँ जी।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया नीरज हमारे साथ जुड़ने के लिए और अपनी राय जनता तक पहुंचाने के लिए। तो जगाधरी से ही हमारे कॉलर थे, दर्शक थे नीरज, जिनका कहना है कि अमीरों की आवाज पुलिस के कानों तक पहुंचती है लेकिन गरीबों की आवाज पुलिस के कानों तक नहीं पहुंचती है। शायद यही वजह है कि इंसाफ की आस में छात्रा और उसके परिजन दर दर भटक रहे हैं, न्याय की गुहार लगाई जा रही है। स्कूल के चेयरमैन और प्रिंसिपल पर लगातार आरोप लग रहे हैं, लेकिन बावजूद इसके पुलिस प्रशासन इस पूरे मामले में चुप्पी साधे हुए बैठा है। आपकी क्या राय है? आज का सवाल यही बना हुआ है कि स्कूल के चेयरमैन और प्रिंसिपल पर लगातार आरोप लग रहे हैं, लेकिन बावजूद इसके पुलिस प्रशासन इस पूरे मामले में क्यों चुप है? आखिर क्या वजह है पुलिस प्रशासन की चुप्पी की? जनता की क्या राय है? Har Khabar Haryana के तमाम दर्शकों की क्या कुछ राय है? आपकी टीवी स्क्रीन पर जो नंबर फ्लैश हो रहे हैं उनके माध्यम से आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं और अपनी राय देश तक पहुंचा सकते हैं। छात्रा के साथ यहां मारपीट हुई है। Faridabad का ये पूरा मामला, जहां ग्यारहवीं की छात्रा के परिजन इंसाफ के लिए दर दर भटक रहे हैं। दरअसल स्कूल के चेयरमैन और स्कूल के प्रिंसिपल ने इस छात्रा को अपने कैबिन में बुलाया। चॉकलेट देने की बात इस छात्रा से पूछी गई। जब छात्रा ने इनकार किया तो स्कूल के चेयरमैन और स्कूल के प्रिंसिपल ने इस छात्रा के साथ मारपीट की और ये मारपीट इस हद तक की कि छात्रा आज लहूलुहान है, घायल है, बिस्तर पर पड़ी हुई है। छात्रा और उसके परिजन इंसाफ के लिए मांग कर रहे हैं, लेकिन आरोपियों पर कार्रवाई नहीं हो पा रही है। आखिर क्या वजह है पुलिस प्रशासन इस पूरे मामले में मौन धारण करके बैठा हुआ है? ये बड़ा सवाल है। आरोपियों पर कार्रवाई कब होगी? JCM इंटरनेशनल स्कूल पर कार्रवाई कब होगी? स्कूल प्रबंधन को सवालों के घेरे में कब खड़ा किया जाएगा? कब इनसे पूछताछ होगी? और आखिर क्या वजह है कि मामला संज्ञान में आने के बावजूद भी पुलिस प्रशासन जेसीएम स्कूल पर, स्कूल के चैयरमेन पर, स्कूल के प्रिंसिपल पर, स्कूल के मैनेजमेंट पर कार्रवाई क्यों नहीं कर रहा है, ये बड़ा सवाल है। इस पर Har Khabar Haryana के तमाम दर्शकों की क्या कुछ राय है, ये आपके टीवी स्क्रीन पर जो नंबर फ्लैश हो रहे हैं इनके माध्यम से आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं, अपनी राय देश तक पहुंचा सकते हैं। आरोपियों पर कार्रवाई आखिर कब होगी, ये आज का बड़ा सवाल बना हुआ है। Faridabad का ये पूरा मामला जो बेहद गंभीर है, रूह कपाने वाला ये मामला निकल करके सामने आया कि चॉकलेट देने की बात से इनकार करना एक छात्रा को इतना भारी पड़ गया कि स्कूल के प्रिंसिपल और स्कूल के चेयरमैन ने उसके साथ बुरी तरह से मारपीट की और आखिर अब लहूलुहान हालत में घायल अवस्था में छात्रा बिस्तर पर पड़ी हुई है। स्कूल के चेयरमैन और प्रिंसिपल पर कई आरोप भी लगाए गए हैं। JCM इंटरनेशनल स्कूल पर कार्रवाई अभी तक नहीं हो पाई है। क्या कुछ वजह है कि स्कूल के प्रिंसिपल और चेयरमैन पर अभी तक कार्रवाई नहीं हुई है? JCM इंटरनेशनल स्कूल के मैनेजमेंट पर कोई भी सवाल अभी तक दागने वाला कोई सामने क्यों नहीं आया है? पुलिस प्रशासन के पास लगातार न्याय के लिए गुहार लगाते हुए इस छात्रा और उसके पेरेंट्स नजर आ रहे हैं, लेकिन बावजूद इसके पुलिस प्रशासन की भूमिका संदिग्ध ही नजर आ रही है। क्या स्कूल प्रशासन के साथ साथ पुलिस प्रशासन की भी संलिप्तता इसमें शामिल हो सकती है? ये निकल करके सामने आ सकता है, क्योंकि पुलिस प्रशासन की कार्यशैली भी लगातार सवालों के घेरे में है। खाकी खुद दागदार होती हुई नजर आ रही है, क्योंकि ये काफी बेहद गंभीर मामला निकल करके सामने आया। JCM इंटरनेशनल स्कूल पर आखिर कार्रवाई कब होगी? आरोपियों पर चुप्पी साधे हुए क्यों पुलिस प्रशासन बैठा हुआ है? जनता की क्या कुछ राय है? आप अपने टीवी स्क्रीन पर जो नंबर फ्लैश हो रहे हैं उनके माध्यम से हमारे साथ जुड़ सकते हैं, हमें अपनी राय दे सकते हैं, अपनी राय देश तक, जनता तक पहुंचा सकते हैं। तो Faridabad का ये पूरा मामला है जहां ग्यारहवीं की छात्रा के परिजन इंसाफ के लिए दर दर भटक रहे हैं। दरअसल JCM इंटरनेशनल स्कूल में 26 नवंबर को ग्यारहवीं की छात्रा को स्कूल के चेयरमैन राजवीर और स्कूल की प्रिंसिपल रचना शर्मा ने ऑफिस में बुलाया था और किसी लड़के को चॉकलेट देने की बात उससे पूछी थी। क्या ये मारपीट लड़के के परिजनों के कहने पर की गई? और अगर ये मारपीट लड़के के परिजनों की तरफ से कहने पर की गई है तो कहीं ना कहीं लड़के के परिजन और लड़का खुद भी जिम्मेदार है। आखिर आरोपियों पर कार्रवाई कब होगी, ये बड़ा सवाल बना हुआ है। इसमें जो भूमिका निकल करके सामने आई है वो साफ तौर पर स्कूल के चेयरमैन और स्कूल की प्रिंसिपल रचना शर्मा की है। स्कूल के चेयरमैन का नाम राजवीर और स्कूल के प्रिंसिपल का नाम रचना शर्मा, दोनों की भूमिका लगातार सवालों के घेरे में है। लेकिन सवाल यहाँ पर यह भी निकल करके सामने आ रहा है कि आखिर क्या वजह रही स्कूल के चेयरमैन और स्कूल के प्रिंसिपल के सामने कि इस छात्रा के साथ इतनी गंभीरता से, इतनी बर्बरता से पिटाई की गई, इसकी इसके साथ मारपीट आखिर क्यों की गई? क्या इसमें लड़का और लड़के के परिजन भी शामिल है? क्या उनके कहने पर स्कूल के चेयरमैन और स्कूल की प्रिंसिपल ने इस मारपीट को अंजाम दिया है? आखिर ये सवाल स्कूल से, स्कूल के मैनेजमेंट से, स्कूल के चेयरमैन से, स्कूल के प्रिंसिपल से कौन पूछेगा? क्योंकि पुलिस लगातार खुद मौन बनी हुई है।